आज परसेंटेज की क्लास का टॉपिक है अनचेंज और रिमेन्स सेम या कंपैरिजन। तो ये कुछ क्वेश्चन है इसमें, अनचेंज और कंपैरिजन, ये दो टाइप हैं। तो इनमें जब भी आप क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे तो सभी में सिर्फ एक ही फॉर्मूला लगाना है आपने। फॉर्मूला है आपका x multiply hundred divide by hundred plus minus x. तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन को पढ़ के ये पता करना है कि यही दो हैं या नहीं है। तो if a housewife increase the consumption of rice by twenty percent, यदि वह अपने जो चावल हैं उनके अंदर जो कंजम्पशन है उसकी खपत को यदि वह बीस परसेंट बढ़ा देती है तो वह अपने जो खर्चा है उसके अंदर प्राइस के अंदर कितने रुपए की कमी हो जाए कि उसका जो एक्सपेंडिचर है वो सेम रहे। तो सेम में आपका आ गई है अनचेंज। तो अब इसको देखेंगे फॉर्मूला अप्लाई कैसे करना है। एक्स का मतलब होता है जो परसेंटेज में वैल्यू दी गई है वो, तो इसमें परसेंटेज है आपकी ट्वेंटी परसेंट, तो twenty multiply hundred divide by जो नीचे आपको लिखा है हंड्रेड प्लस और माइनस एक्स, तो ये डिपेंड करेगा इस ट्वेंटी के ऊपर। अगर ये ट्वेंटी इंक्रीज है तो यहाँ पे लिखा जाएगा हंड्रेड प्लस ट्वेंटी, और अगर ये डिक्रीजिंग को शो करता है तो यहाँ पे आएगा फिर माइनस। तो अब इसे जैसे आप सोल्व करेंगे बीस मल्टीप्लाई सौ एक सौ बीस, तो ये आएगा आपका फिफ्टी बाई थ्री परसेंट। तो इस प्रश्न में उसने ये कहा था कि यदि चावल जो है अगर उसकी खपत को बीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो उसके मूल्य में कितने प्रतिशत की कमी करें कि जो उसका एक्सपेंडिचर है वो सेम रहे। तो उसका मूल्य फिफ्टी बाई थ्री परसेंट कम होना चाहिए। यदि उसकी खपत बीस परसेंट बढ़ जाएगी तो भी उसका जो एक्सपेंडिचर है, उसकी जो खपत है वो बराबर रहेगी पैसे की। तो ये प्रश्न था आपका अनचेंज के लिए। नेक्स्ट है कि if the length of the Ansh is twenty percent less than the length of Hansi, तो ये है आपका तुलनात्मक कंपैरिजन के लिए। तो वो ये कहता है कि the if the length of Ansh is twenty percent less, तो ये आपकी होगी मान लो अंश की और ये है आपकी हंसी की।
तो इस कंडीशन में उसने ये कहा है कि यदि अंश की जो हाइट है, यदि वो हंसी से, सॉरी, अंश की जो हाइट है यदि वो हंसी से 20% कम हो, तो हमें बताना है कि जो हंसी है उसकी आई जो हाइट है वो अंश से कितने प्रतिशत ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो टॉपिक है आपका वो बना आपका कंपैरिजन के लिए। तो इसी को वैसे ही सोल्व कर रहा है बिल्कुल सेम। तो 20 मल्टीप्लाई 100, अब जो 20 है उसके साथ उसने शो किया है लेस, लेस का मतलब हो गया कम, तो कम के लिए यहाँ पे लगाएँगे 100 माइनस 20, तो ये हो जाएगा 20 मल्टीप्लाई 100 डिवाइड बाई 80 और 25। तो 25 परसेंटेज जो वैल्यू है वो रहेगी आपकी कि जो हंसी की जो आपकी हाइट है वो 25% इससे कम होगी, तो इसकी इससे ज़्यादा थी 20%, जबकि इससे इसकी कम है 25%। तो ये आपका था तुलनात्मक प्रश्न। नेक्स्ट है, if the length of the rectangle is increased by 20%, तो इंक्रीजिंग के लिए वही प्लस होगा, 20% आपका परसेंटेज की वैल्यू है। Then tell by how many much percentage should be of breadth be reduce so that the area remains same. तो इसमें उसने कहा कि कोई भी आपकी रेक्टेंगल है, यदि हम उसकी लेंथ को 20% कम कर दें ऐसे, तो उसकी जो ब्रेथ है उसको कितना बढ़ाएँ कि इसका जो एरिया था और इसका जो एरिया है वो आपस में बराबर रहे। तो कंडीशन वही लगेगी रिमेन्स सेम वाली। तो इसका आंसर लिखेंगे तो 20 मल्टीप्लाई 100 डिवाइड बाई इंक्रीजिंग के लिए 120 और वही आएगा आपका 50 बाई थ्री परसेंट। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 50 बाई थ्री परसेंट कि यदि हम लेंथ को 20% कम कर देते हैं यहाँ तक आ जाएगी आपकी लेंथ मान लो, तो जो ब्रेथ है आपकी उसको कितने प्रतिशत बढ़ाएँ कि उनका जो एरिया है वो सेम हो जाए। तो उस कंडीशन में इसका जो आंसर आएगा वो आएगा फिफ्टी बाई थ्री प्रतिशत। यदि हम इसको दूसरी कंडीशन में देखें तो इसको एज्यूम करके भी कर सकते हो। मान लीजिए पहले जो आपकी लेंथ थी सौ है, ब्रेथ भी मान लो सौ है, तो आपका जो एरिया है वो आएगा ऐसे। अब उसने कहा है ये आपकी लेंथ है, मान लो ये आपकी ब्रेथ है। वो कहता है कि यदि मैं जो लेंथ है उसको 20% कम कर देता हूँ तो यहाँ पे मेरी जो लेंथ हो जाएगी वो हो जाएगी 80। अब हमें ब्रेथ यहाँ पे निकालनी है, जबकि वो कहता है कि जो इसका एरिया है वो रहेगा सेम। तो यदि हम यहाँ से ब्रेथ की वैल्यू निकालें तो एरिया बाई लेंथ, ये आया आपका 125। तो इस कंडीशन में देखा जाए तो आपकी जो लेंथ थी वो 80 है और जो ब्रेथ है वो चेंज होकर आपकी हो जाएगी 125। तो अब कहता है कि वो इससे कितने कम जाएगी। अगर वो 20% की बात करता है यहाँ पे, तो उसमें जो डिक्रीजिंग वैल्यू आएगी वो इस 125 से 80 कितने प्रतिशत कम होगा, उस कंडीशन में आप इसको निकाल सकते हो। ये आपका लॉन्ग मेथड है, बट हम इसको हम सिंपल वे में लेके चलेंगे यूँ का यूँ। तो जितनी भी वैल्यू यहाँ पे रखी जाएगी वो इंक्रीजिंग है तो नीचे प्लस कर देंगे और अगर डिक्रीजिंग है तो उसको माइनस कर देंगे। इसी कंडीशन में अगर हम जितने भी क्वेश्चन कंपैरिजन के लेते हैं, मान लीजिए कोई फ्रिज है, इसकी जो वैल्यू है वो 20% उसने डिस्काउंट दिया या 30% डिस्काउंट देता है, तो वह चाहता है कि उसके जो ग्राहक हैं उसके अंदर कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाए कि जो उसकी जो आय है वो समान रहे। तो हम सिर्फ इसी को लेके चल देंगे सेम। तो 30 मल्टीप्लाई 100 और डिक्रीज होने का मतलब यहाँ पे आएगा 70। तो 300 बटे में 7% की जो उनके ग्राहकों के अंदर है वो होनी चाहिए आपकी वृद्धि। कोई भी क्वेश्चन ले सकते हो वैसे, मान लीजिए कोई जादूगर है, उसकी जो टिकट है वह अपनी टिकटों के ऊपर 10 परसेंट का डिस्काउंट देता है। तो वह चाहता है कि उसकी ऑडियंस जितनी ज़्यादा बढ़ जाए कि उसका जो पहले का आय थी वो और अब की आय बिल्कुल समान रहे। तो ये भी बिल्कुल सेम चलेगा, दस मल्टीप्लाई हंड्रेड और डिवाइड बाई नाइन्टी। तो ऐसी कंडीशन के जितने भी क्वेश्चंस होंगे जिनके अंदर अनचेंज्ड हो और या कंपैरिजन, तो दोनों अवस्थाओं में आप सिर्फ एक ही फॉर्मूला लगाएंगे, x multiply hundred divide by hundred plus या माइनस एक्स।